हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस चैनल पे, जहां पे आपको CUET UG से रिलेटेड जो भी अपडेट होती है, जो भी इंफॉर्मेशन होती है, उसको वीडियोस के माध्यम से शेयर किया जाता है। सो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक जो आपका स्लॉट है उसके बारे में। तो आपका जो अभी सिटी अलोकेशन जो हुआ है, जो सिटी आपको अलॉट किया गया है, उसमें अगर आपका स्लॉट लिखा हुआ है, स्लॉट वन, स्लॉट टू और स्लॉट थ्री ऐसे करके, ठीक है। तो अब आपका कौन सा स्लॉट है, जैसे तीन स्लॉट, एक दिन में तीन स्लॉट चलेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो कि जिनका एग्ज़ाम यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट से लेके और थर्टी फर्स्ट तक जो है यहाँ पे चलने वाला है, यानी कि 21 मई से लेके 31 मई के बीच जिनका एग्ज़ाम होगा उनके तीन यहाँ पे स्लॉट होंगे, यानी कि एक दिन में तीन पारियाँ होने वाली है, जिसमें कि फर्स्ट स्लॉट आपका मॉर्निंग का होगा, सेकंड स्लॉट आपका आफ्टरनून का होगा और थर्ड स्लॉट आपका इवनिंग का होगा। इसमें जो टाइमिंग है, जो ड्यूरेशन है, वो यहाँ पे आपका अभी नहीं बताया गया। ये कब बताया जाएगा, जब आपका admit card आ जाएगा ना, उसमें आपको ये चीज़ क्लियर होगी। जो पीडब्ल्यूडी के स्टूडेंट होते हैं उनको कुछ एक्स्ट्रा टाइम भी यहाँ पर मिलता है, वो भी आप यहाँ पे रेड कलर में जो हाईलाइट किया गया है उसके माध्यम से समझ सकते हैं। देखिए यहाँ पे और आप लोग थोड़ा अच्छे से समझ सकते हो, अगर आपको नहीं पता है ये स्लॉट सिस्टम क्या है तो आप यहाँ पर देखिए, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो यहाँ पे पेपर आपके होने वाले हैं वो एक दिन में, ठीक है, वो थ्री शिफ्ट में होंगे, यानी कि तीन शिफ्ट में होंगे। एक दिन में तीन शिफ्ट में आपके पेपर होंगे और अलग अलग डेज पे होने वाले हैं। ट्वेंटी फर्स्ट से स्टार्ट होगा और थर्टी फर्स्ट तक यहाँ पे आपका चलने वाला है। ओके, अब इसके अंदर क्या होगा कि आ, जो है स्टूडेंट को यहाँ पे स्लॉट मिलेगा। अभी आपको मिला होगा स्लॉट, जो आपका सिटी अलोकेशन जो आपका हुआ है, जो सिटी अलॉट ये आपको अलॉट किया गया है, उसमें आप देखना कि उसमें जो है आपका यहाँ पे दिया हुआ है कि आपको कौन सा स्लॉट मिला है। अगर आपको फर्स्ट स्लॉट मिला है, इसका मतलब आप मॉर्निंग में लगभग आपका एग्ज़ाम होने वाला है। सेकंड मिला है तो आपका आफ्टरनून में होने वाला है और थर्ड मिलने आपको मिला है तो फिर आपका इवनिंग में जो है वो टेस्ट होने वाला है। आपको टाइमिंग वगैरह कितना क्या मिलेगा वो आपको वहाँ पर पता चल जाएगा। तो स्लॉट के हिसाब से एक्चुअली ये एग्ज़ाम इस बार आपके रहने वाले। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि ये स्लॉट वाला सिस्टम क्या है। अब बात करते हैं admit card के लिए, तो आपका admit card जल्दी यहाँ पे आ जाएगा। जिनका 21 को एग्ज़ाम होने वाला है उनका admit card 18 तारीख को यहाँ पे रिलीज़ कर दिया जाएगा। तो इस वीडियो में बस आप सभी के साथ यही इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी। आप लोग वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी प्रकार की वीडियोस आप लोगों को आगे भी मिल सके। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।